हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? उम्मीद है सब बहुत अच्छे होंगे और अच्छे अच्छे कामों में बिज़ी होंगे। तो फ्रेंड्स, आज का वीडियो आपके लिए बहुत इम्पोर्टेंट होने वाला है, क्योंकि आज के वीडियो में हम आपको बताएंगे कि सर्दी के कारण जो रोग होते हैं, जैसे गले की खराश, खांसी, बुखार, जुकाम और श्वसन संस्थान के रोग, उनके अंदर तुलसी किस प्रकार उपयोगी है, तुलसी का सेवन किस प्रकार किया जा सकता है और तुलसी की चाय बनाने की विधि हम जानेंगे और साथ ही हम उसकी सेवन विधि भी जानेंगे। तो चलिए हम शुरू करते हैं। तो फ्रेंड्स, आपको बता दें कि यदि रोज़ प्रातः खाली पेट चार पांच तुलसी की पत्तियों को निगला जाए तो व्यक्ति हमेशा रोगों से सुरक्षित रहता है। सर्दी के कारण होने वाली बीमारियों में विशेष रूप से जुकाम, खांसी, ब्रोंकाइटिस, निमोनिया, इंफ्लूएंजा, गले, श्वासनली और फेफड़ों के रोगों में तुलसी का सेवन बहुत उपयोगी होता है। इसके सेवन के लिए इसकी पत्तियों को दो चम्मच पानी के साथ में पीसकर पानी से निगल लेना चाहिए। तुलसी के प्रयोग से सर्दी छाती में नहीं उतरती है और छाती में उतरी हुई सर्दी कफ के रूप में बाहर निकल आती है। इससे छाती का दर्द भी कम हो जाता है। श्वास की प्रणाली की झिल्ली पर तुलसी बहुत उत्तम प्रभाव डालती है और उसे सुरक्षित रखती है। तुलसी के सेवन से ज्वर का भय जाता रहता है। निमोनिया और मलेरिया बुखार में तुलसी की तीन पत्तियां और काली मिर्च के तीन दाने एक चम्मच पानी में पीसकर कुछ दिन सुबह खाली पेट लेने से बहुत लाभ होता है। तो आइए हम जान लेते हैं कि तुलसी की चाय किस प्रकार बनाई जाती है। अदरक, काली मिर्च युक्त तुलसी की चाय के सेवन से साधारण बुखार, मलेरिया आदि दूर हो जाते हैं। तुलसी की चाय बनाने के लिए तुलसी की सात ताज़ा पत्तियां अथवा अगर आपके पास छाया में सुखाई गई तुलसी की पत्तियां हो तो उनका एक चौथाई चूर्ण, एक चौथाई चम्मच चूर्ण ले सकते हैं। इसके साथ में आपको सात काली मिर्च लेनी है पिसी हुई, सूखी सौंठ का चूर्ण एक चौथाई चम्मच लेना है। यदि आपके पास ताज़ा अदरक हो तो आप सौंठ की जगह ताज़ा अदरक का एक इंच का टुकड़ा ले सकते हैं। इन तीनों वस्तुओं को एक कप उबलते हुए पानी में डाल दीजिए और फिर चार पाँच उबाल आने दीजिए। उसके बाद में इसको उतार कर दो मिनट के लिए ढककर रख दीजिए। दो मिनट बाद आप इस चाय को छान लीजिए और इसमें उबला हुआ एक कप दूध मिला दीजिए। उसके बाद आप चाहें तो इसमें शक्कर मिलाकर इसको शक्कर मिलाकर पी सकते हैं या फिर बिना शक्कर मिलाए इसको गरम-गरम पी लें और पाँच दस मिनट के लिए आ, कुछ कंबल ओढ़ कर सो जाएं। इससे आपकी सर्दी का सिर दर्द, नाक में सर्दी, जुकाम, पीनस, श्वास नली में सूजन और दर्द, ब्रोंकाइटिस, साधारण बुखार, मलेरिया, बदहजमी आदि रोग दूर होते हैं। तुलसी की चाय से छाती में जमा हुआ कफ ढीला होकर बाहर निकल जाता है। सर्दी से हुई छाती की अकड़न और पसलियों का दर्द दूर हो जाता है। जाड़ों के दिनों में इसको लेते रहने से मनुष्य सर्दी में होने वाले जुकाम, खांसी, बुखार और गले के रोगों से सुरक्षित रहता है। वर्षा ऋतु में भी सर्दी के कारण ये सभी रोग लग जाते हैं, जिनसे बचाव के लिए और जिनके उपाय उपाय के लिए, जिनके इलाज के लिए आप तुलसी की चाय का सेवन कर सकते हैं। तो आज के वीडियो में हमने जाना कि तुलसी की चाय किस प्रकार बनाई जाती है। उम्मीद है आपको आज की जानकारी पसंद आई होगी। अगर आपको जानकारी पसंद आई है तो वीडियो को लाइक करें, इसे किसी ज़रूरतमंद के साथ शेयर करें और आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye, thank you for watching.